हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करने वाले हैं जो परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। उन्नीस सौ अंठानवे में भारत द्वारा पोखरण में किए गए परमाणु परीक्षणों का कोड नाम क्या था? तो बताइए दोस्तों, परमाणु परीक्षण का कोड नाम ऑपरेशन शक्ति था। यह भारत का दूसरा परमाणु परीक्षण था। भारत का पहला परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था और इस पहला परमाणु परीक्षण का कोड स्माइलिंग बुद्धा था। ये सभी परीक्षण राजस्थान में हुए हैं। कहाँ हुए दोस्तों? राजस्थान में। सेकंड प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीफ की आवर्त सारणी में निश्चित स्थान नहीं पा सका? तो कौन है दोस्तों जिसका आवर्त सारणी में निश्चित स्थान नहीं मिला? वह है हाइड्रोजन। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया गया है और मेंडलीफ के समय तिरसठ ही तत्व ज्ञात थे। ऑक्सीजन की खोज जोसेफ प्रीस्टले के द्वारा की गई है और हाइड्रोजन की खोज हेनरी कैवेंडिश ने की है और नाइट्रोजन की खोज रदरफोर्ड ने किया है। तीसरा प्रश्न, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो भारी जल का मंदक के रूप में प्रयोग करते हैं। भारी जल का रासायनिक सूत्र D2O होता है और इसको ड्यूटेरियम ऑक्साइड ही कहते हैं। चौथा प्रश्न, साधारण नमक निम्नलिखित में से बनता है। तो साधारण नमक मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से बनता है। इसका रासायनिक सूत्र NaCl है, इसे सोडियम क्लोराइड के नाम से जाना जाता है। पांचवा प्रश्न, जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? तो मैग्नीशियम ऑक्साइड नामक यौगिक उत्पन्न होता है। इसका अणुसूत्र MgO होता है। मैग्नीशियम का परमाणु संख्या 12 और यह एस ब्लॉक का तत्व है। छः नंबर, उस धातु का नाम बताइए जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो आसानी से सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है और एल्युमिनियम का अयस्क बॉक्साइट होता है। सातवां प्रश्न, मधुमक्खी के डंक का इलाज करने के लिए किस घोल का प्रयोग किया जाता है? तो बेकिंग सोडा का प्रयोग किया जाता है। Baking sodium sorry baking soda को सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। इसका रासायनिक सूत्र N A H C O three होता है और इसे खाना पकाने का सोडा भी कहा जाता है। आठवां प्रश्न, विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करने पर कौन सी गैस निष्कासित होती है? तो क्लोरीन गैस का निष्कासित होता है। इसका रासायनिक सूत्र C A O C L two होता है और इसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड के नाम से जानते हैं। नौवां प्रश्न, ग्रीष्मकाल में मरीचिका किस परिघटना के कारण दिखाई देती है? तो यह प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देता है। दसवां नंबर, पानी के गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है। जब बर्फ पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? तो पानी के स्तर पर उतना ही जल ही रहेगा। ग्यारह नंबर, इनमें से कौन सूर्य के प्रकाश को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है? तो सीधे विद्युत ऊर्जा में सोलर सेल है। कौन है दोस्तों? Solar cell. बारह नंबर, दंत विशेषज्ञ मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं? तो इसमें अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं दोस्तों? अवतल दर्पण का। तेरह नंबर, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकसठ किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति का महाभियोग से संबंधित है। राष्ट्रपति का क्षमादान अनुच्छेद बहत्तर से संबंधित है और राज्यपाल का क्षमादान अनुच्छेद 161 से संबंधित है। राष्ट्रपति का पद अनुच्छेद बासठ, सॉरी, बावन से संबंधित है और राष्ट्रपति का शपथ अनुच्छेद 60 से संबंधित है। चौदह नंबर, उन्नीस सौ पाँच में बनारस में हुए अखिल भारतीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो इस अधिवेशन की अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किया गया था। ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु हैं। गांधी के द्वारा लिखे गए कृतियाँ सत्य के साथ मेरे प्रयोग, हिंद स्वराज और दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह लिखा गया है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गए और उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में वापस लौटे। पंद्रह नंबर, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक राजेंद्र प्रसाद हैं। और नेहरू ने द डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक लिखे थे। रविन्द्रनाथ टैगोर ने गीतांजलि को प्रकाशित किया था। सोलह नंबर, राज्यसभा धन विधेयक को कितने दिन तक अपने पास रोक सकती है? तो यह चौदह दिन तक अपने पास रोक सकती है। धन विधेयक अनुच्छेद 110 से संबंधित है। सत्रह नंबर, आगरा नगर की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा, सिकंदर लोदी के द्वारा और उन्नीस सौ, सॉरी, पंद्रह सौ चार ईस्वी में किया गया था। कब किया दोस्तों? पंद्रह सौ चार ईस्वी में आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी ने किया था। अठारह नंबर, उन्नीसवीं शताब्दी के भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन का अग्रगामी कौन था? तो यह राजा राममोहन राय थे। राजा राममोहन राय ने वेदांत कॉलेज, आत्मीय सभा और ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो यह हाथी गुफा अभिलेख संबंधित है। बीस नंबर, कुंभ मेला को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो कुंभ मेला का प्रारंभ करने का श्रेय हर्षवर्धन को दिया जाता है। हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री ह्वेनसोंग आए थे।
इक्कीस नंबर, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीनपनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी? तो हुमायूं की मृत्यु दीनपनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। जहांगीर का मकबरा लाहौर में और अकबर का मकबरा सिकंदराबाद में और, और जहांगीर ने सॉरी दोस्तों, बाईस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित है? तो कौन सा है दोस्तों? यह है लॉर्ड विलियम बेंटिक हैं जो ठगी प्रथा को दूर किया था। तेईस नंबर, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी है? तो यह गुरु अर्जुन देव ने लिखी है। गुरु अर्जुन देव की मृत्यु जहांगीर ने फांसी की सजा करवा दी थी। सॉरी दोस्तों, जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी थी और गुरु अर्जुन देव पांचवें गुरु थे। चौबीस नंबर, संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक राजा राममोहन राय थे, जो बंगाली भाषा में प्रकाशित हुई थी। राजा राममोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण के जनक के रूप में भी जानते हैं। और राजा राममोहन राय ने वेदांत कॉलेज, ब्रह्म समाज और आत्मीय सभा की स्थापना की थी, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा गीतांजलि नामक पुस्तक लिखे थे। पच्चीस नंबर, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक दयानंद सरस्वती हैं और इस पुस्तक की 1875 ईस्वी में प्रकाशित की गई थी। मुस्लिम लीग ने अपना मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो मुस्लिम ने अपना मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को मनाया था। सत्ताईस नंबर, 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? तो इसका रिपन ने, लॉर्ड रिपन ने इस वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द किया था, जबकि vernacular press act Lord Lytton के द्वारा लागू किया गया था।
अट्ठाईस नंबर, निम्न में से किसने संविधान सभा में उपदेश प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था? तो यह जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को पेश किया था। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे और गोपाल कृष्ण गोखले ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका और उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में वापस इंडिया लौटे थे। उनतीस नंबर, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई थी? तो यह ब्रिटेन में विकसित हुई थी। कहाँ थी दोस्तों? ब्रिटेन में। तीस नंबर, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो यह समवर्ती सूची की अवधारणा यह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। और जबकि अमेरिका से मौलिक अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, राष्ट्रपति का महाभियोग और सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का हटाने की विधि यह अमेरिका से लिया गया है। जबकि ब्रिटेन से एकल नागरिकता, विधायी प्रक्रिया और संसदीय विशेषाधिकार ब्रिटेन से लिया गया है। जबकि फ्रांस से समानता, स्वतंत्रता और बंधुता ये फ्रांस से लिया गया है। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो मेरे mobile number seven zero seven nine eight nine zero पाँच इक्यासी पर आप मैसेज कीजिए, हम आप इस वीडियो का पीडीएफ अवश्य ही डाल देंगे। धन्यवाद दोस्तों।